आज के वीडियो का टॉपिक है how to create Trello cards from Zoho sheet. सिखाऊंगा कि कैसे जब भी आप अपने Zoho sheet के अंदर किसी कार्ड की डिटेल्स ऐड करोगे तो ऑटोमेटिकली आपके या मेरे इन्वॉल्वमेंट के बिना एक कार्ड क्रिएट हो जाएगा trello के अंदर। कैसे होगा ये, इसके लिए ऑटोमेशन सेट करेंगे Zoho sheet and trello के बीच में, then ये प्रोसेस खुद ब खुद होने लगेगी। कैसे ये ऑटोमेशन सेट करना है पूरी डिटेल्स स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा अभी अपनी स्क्रीन पर।
ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउजर में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com. सामने आ जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट। क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, that's why मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करूँगा एक्सेस नाउ पर। Then open हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। राइट हैंड साइड पे क्रिएट वर्कफ्लो का ऑप्शन आएगा, क्लिक करके अपने वर्कफ्लो को हम एक नाम दे देंगे। मैं नाम दे देता हूँ Zoho sheet to Trello. Okay, मैंने नाम दिया Zoho sheet to Trello। आप चाहें तो कुछ और नाम दे सकते हैं। एक बात बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की। दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं इंटीग्रेशन में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन मीन्स do this, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है, हम चाहते हैं कि हमारी इस Zoho sheet के अंदर जिसका नाम है trello automation, इसमें जब भी मैं कोई कार्ड का नाम और डिस्क्रिप्शन और ड्यू डेट ऐड करूं तो ऑटोमेटिकली एक कार्ड जो है वो क्रिएट हो जाए मेरे trello के अकाउंट में। किसके अंदर, इस वर्क स्पेस में जिसका नाम है गूगल शीट्स टू trello और इस लिस्ट में जिसका नाम है गूगल शीट्स। ओके, सो इसके अंदर मैं चाहता हूँ एक कार्ड जो है ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाए। सो ऐसा करवाने के लिए मुझे आना होगा Pabbly Connect पर, अपनी फर्स्ट एप्लीकेशन में चूज़ करना होगा सबसे पहले Zoho sheet को। सर्च करूँगा और चूज़ कर लूँगा Zoho sheet को। Then उसके बाद ट्रिगर इवेंट चूज़ करूँगा न्यू रोज को। ओके, न्यू और अपडेटेड रो को भी आप चूज़ कर सकते हैं। ओके, सो इसको चूज़ कर लेता हूँ। Then click करेंगे कनेक्ट पे, उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे, then connect with Zoho sheet पे। Then ये डोमेन मांग रहा है, सो डोमेन कहाँ से मिलेगी, इसके लिए आपको Zoho sheet पे चलना होगा। Then यहाँ पे लिंक पे क्लिक करना होगा। यहाँ जो zoho dot in लिखा है ये मेरा डोमेन है। आपका इन पांचों के अंदर से कुछ भी हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ और क्लिक करूंगा सेव पे, तो मेरा जो कनेक्शन है हो जाएगा। एक्सेप्ट पे क्लिक करके एक्सेस दे दूंगा। Don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe. Authorization successful हो गया है और जैसा कि आप देख पा रहे हैं Zoho sheet कनेक्टेड है Pabbly Connect से। कनेक्ट होने के बाद वर्कबुक का यहाँ पे ऑप्शन आया, तो एक ही वर्कबुक मैंने अभी तक क्रिएट किया, trello automation, यही वाली, that's why वो बाय डिफॉल्ट सेलेक्ट हो गई है। शीट वन भी बाय डिफॉल्ट सेलेक्ट हो गई क्योंकि कोई दूसरा ऑप्शन ही नहीं है, ठीक है। Then अब मैं क्लिक करूंगा सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे, तो उस शीट की डिटेल्स मेरे सामने यहाँ पे आ जाएंगी। अभी नहीं आएंगी, सॉरी। वेटिंग फॉर रिस्पॉन्स का ऑप्शन आ रहा है, मीन्स अभी जब भी मैं कोई न्यू रो ऐड करूंगा मेरी शीट में तो ऑटोमेटिकली उसकी डिटेल्स Pabbly Connect कैप्चर कर लेगा यहाँ पे, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, इसको यहाँ से पहले कॉपी कर लेता हूँ फिर हटा देता हूँ। देन अब मैं इसको यहाँ पे कर देता हूँ पेस्ट फिर से, ठीक है। आके चेक करते हैं Pabbly Connect यहाँ पे डिटेल्स कैप्चर करता है कि नहीं। तुरंत जैसा कि आप लोग देख रहे हैं रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है और हमारे सामने आप लोगों को अभी डिटेल्स नहीं मिलेंगी, ओके, क्योंकि हमने कॉपी पेस्ट किया है, है ना। मैं यहाँ पे एक न्यू रो के अंदर ऐड कर देता हूँ, ओके। तो सेम व्हाट्सएप ऑटोमेशन सेम जो है मैं यहाँ पे डिटेल्स ऐड कर देता हूँ, ओके, ये ऐड कर दी। सिंपल। आता हूँ अब Pabbly Connect पे और रिकैप्चर वेबहुक रिस्पॉन्स पे क्लिक करता हूँ, ओके। देन यहाँ पे एक न्यू रो ऐड कर देता हूँ, WhatsApp automation, we need an automation Google Sheets between ये और सेम डेट, ओके। यहाँ पे मैंने ये ऐड कर दिया। अब आप देखेंगे डिटेल्स आ गई हैं और यहाँ पे हमें डिस्क्रिप्शन भी मिल गया है अब, है ना, कार्ड का नेम भी मिल गया है और ड्यू डेट भी मिल गई है। मींस न्यू रो आपको ऐड करनी होगी। अब इसके बाद कोई और अगर आपको कार्ड का नाम देना है तो वो आप दे सकते हैं, डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं, ड्यू डेट अलग दे सकते हैं, तो वही डेटा जो है Pabbly Connect कैप्चर कर लेगा, ठीक है। तो यहाँ पे डिटेल्स हमारे सामने आ गई हैं सक्सेसफुली। अब मैं चाहता हूँ इन डिटेल्स की हेल्प से कार्ड क्रिएट हो जाए मेरे किसके अंदर, trello के अंदर। सो ऐसा करवाने के लिए अपनी सेकंड एंड लास्ट एप्लीकेशन में मुझे चूज़ करना होगा trello को। सर्च करके चूज़ कर लिया मैंने trello को। देन एक्शन इवेंट में मुझे चूज़ करना होगा create a card with plain text type description, okay. Connect पे क्लिक किया, देन ऐड न्यू कनेक्शन पे। एक न्यू कनेक्शन के लिए trello के साथ चाहिए यूजर नेम, एपीआई की, टोकन। कहाँ मिलेगा? जस्ट ये ब्लू कलर में हेयर लिखा है, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। लेकिन मेक श्योर कीजिएगा कि आपका trello का अकाउंट लॉगिन है या नहीं, ओके। सो यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे हेयर पे तो आपको पर्सनल की मिल जाएगी। कॉपी कीजिए इस की को, आइए Pabbly Connect पे और की वाली फील्ड पे पेस्ट कर दीजिए। ये रही एपीआई की, यहाँ पे पेस्ट कर दिया। देन टोकन के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है टोकन, क्लिक कीजिए टोकन पे। एक न्यू पेज ओपन होगा तो आपको मिल जाएगा आपका यूज़र नेम, जो भी आपके अकाउंट का यूज़र नेम होगा। कॉपी कीजिए यूज़र नेम को, आइए Pabbly Connect पे और यूज़र नेम वाली फील्ड पे पेस्ट कर दीजिए। देन वापस चलिए अपने कहाँ पे, आ, वही वाले पेज पे। देन नीचे स्क्रॉल कीजिए, क्लिक कीजिए अलाउ पे, है ना, और यहाँ से आपको फिर मिल जाएगा टोकन। तो ये मिल गया टोकन। कॉपी करेंगे टोकन को, वापस आएंगे Pabbly Connect पर, टोकन वाली फील्ड पे पेस्ट करके क्लिक कर देंगे सेव पे। सिंपल, ओके, कनेक्टेड है अब हमारा trello सक्सेसफुली Pabbly Connect से। कनेक्ट होने के बाद यहाँ पे बोल रहा है हमसे कि बोर्ड जो है आप चूज़ करें, तो यहाँ पे हम बोर्ड जो है हमारा चूज़ कर लेते हैं। सो जैसे कि मैंने आपको बताया मेरे बोर्ड का नाम है Google Sheets to Trello, okay. So यहाँ पे सर्च करूँगा मैं अपने गूगल शीट्स टू trello वाले बोर्ड को, ये रहा बोर्ड, ठीक है, मैंने चूज़ कर लिया। देन लिस्ट आईडी यहाँ पे इसके अंदर एक ही लिस्ट है गूगल शीट्स नाम की, जो कि बाय डिफॉल्ट सेलेक्ट है, ओके। सो इसी के अंदर मैं चाहता हूँ कार्ड क्रिएट हो। अब ये मुझसे मांग रहा है कार्ड का नेम और डिस्क्रिप्शन, तो ये दोनों चीज़ें हमें ऊपर मिल चुकी हैं। ये रहा कार्ड का नाम, ये रहा डिस्क्रिप्शन, ओके। सो ये मुझे यहाँ पे ऐड कर देना है इन ब्लैंक इन ब्लैंक फील्ड्स में। सो ऐड करने के लिए मुझे एक टेक्निक का यूज़ करना होगा जिसको हम कहते हैं मैपिंग।
मैपिंग में हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा एक्शन एप्लीकेशन में बहुत ही ईजिली ऐड कर सकते हैं। कैसे? जस्ट ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करना है, नीचे ऑप्शन आएगा zoho sheet का जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन है। क्लिक करेंगे zoho sheet पे, सारी डिटेल्स ओपन हो जाएंगी। नाम चाहिए कार्ड का, ये मिल गया हमें कार्ड का नेम, क्लिक करके ऐड कर दिया। ये जो प्रोसेस करी है अभी मैंने अभी, ये इसी को हम कहते हैं मैपिंग। जितनी ईजी और सिंपल है उतनी ही इंपॉर्टेंट भी है। क्यों? क्योंकि अगली बार जब हम हमारी जो है zoho sheet में जाएंगे और एक न्यू रो के अंदर कोई दूसरा डेटा ऐड करेंगे, ज़रूरी तो है नहीं कि हम ये सेम व्हाट्सएप ऑटोमेशन ही करवाएंगे। मान लीजिए कोई दूसरा नाम ऐड करेंगे जैसे कि गूगल शीट्स ऑटोमेशन, तो जो भी हम नाम यहाँ पे ऐड करेंगे ना वो नाम ऑटोमेटिकली इस ब्लैंक फील्ड में आके ऐड हो जाएगा, क्योंकि ये नाम हमने अभी मैप किया है। तो मैप करने से ये फ़ायदा होता है, ऑटोमेटिकली डेटा फिल हो जाता है। तो जहाँ जहाँ मैं डेटा मैप कर रहा हूँ वहाँ वहाँ आपको भी करना कंपलसरी है। इसी तरह से डिस्क्रिप्शन मैप कर देता हूँ, ये मिल गया डिस्क्रिप्शन, क्लिक करके मैप कर दिया। पोजीशन क्या रखनी है यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं, मैं टॉप रख रहा हूँ। मेंबर आईडी, लेबल आईडी, ये सब स्किप कर रहा हूँ, आप ऐड कर सकते हैं। ड्यू डेट मुझे यहाँ पे ऐड करनी है, जैसे कि आप देख रहे हैं ड्यू डेट के अंदर एक स्पेसिफिक फॉर्मेट का हमें यूज़ करना है, M M D D Y Y, month, date और ईयर। ओके, सो मैंने अपनी zoho sheet के अंदर जब डेट ऐड करी थी तो इसी फॉर्मेट में ऐड करी थी, जैसा कि आप देख रहे हैं M M D D Y Y में। तो आपको भी यही करना है, ठीक है। तो आ जाता हूँ वापस Pabbly Connect पे और यहाँ पे ड्यू डेट मैप कर देता हूँ। ओके, सो ड्यू डेट ये रही, मैप कर दी। किस फॉर्मेट में है ये? M M D D Y Y format में, ठीक है। देन नीचे आऊँगा और क्लिक कर दूंगा save and send test request पर। जैसे ही सेव एंड सेंड पे क्लिक करूंगा यहाँ पे सक्सेसफुली एक कार्ड क्रिएट हो जाएगा। चलिए क्लिक किया मैंने save and send test request पे, सक्सेसफुली रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं कार्ड यहाँ पे क्रिएट हो गया व्हाट्सअप ऑटोमेशन के नाम से। ओपन करके देखते हैं, है ना। जैसा कि आप देख रहे हैं description, we need an automation video between WhatsApp and Google Sheets. Okay, so यहाँ पे आपके सामने एकदम डिटेल्स बिल्कुल परफेक्ट हैं। और यहाँ पे ड्यू डेट जैसा कि आप देख पा रहे हैं thirteenth of thirtieth of September two thousand twenty three, एकदम परफेक्टली हमारे सामने ये कार्ड क्रिएट हो गया। और इसकी प्रेजेंस बता रही है कि हमारा ऑटोमेशन सेट हो गया। जस्ट अब हमें सेव पे क्लिक करना है और अब हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। अब ये प्रोसेस ऑटोमेटिकली होगी खुद ब खुद, है ना। जब तक ये वर्क फ्लो ऑन है ये खुद ब खुद होती रहेगी। आपको बस जाना है अपनी zoho sheet में और न्यू रो ऐड करनी है, जैसे कि कार्ड नेम और डिस्क्रिप्शन और ड्यू डेट वहाँ पे ऐड कर देनी है, बस आपका काम खत्म। देन तुरंत इंस्टेंटली एक कार्ड क्रिएट हो जाएगा आपके किसके अंदर, trello के अंदर, आपके board Google Sheets to Trello और इस लिस्ट में, है ना, जैसे कि व्हाट्सअप ऑटोमेशन हुआ है, है ना। तो ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में।
अगर आपके कुछ क्वेश्चंस होते हैं, कुछ क्वेरीज होती हैं, तो आप बिल्कुल मुझसे, मेरी टीम से यहाँ दी गई लिंक पर पूछ सकते हैं। सेकंड थिंग, अगर आपको Pabbly Connect की प्राइसिंग जाननी है तो ये सेकंड वाली लिंक पे जाके आप प्राइसिंग चेक कर सकते हैं। और सबसे लास्ट थिंग कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आया और आप सेटिस्फाई हैं तो आप इस वीडियो को शेयर बिल्कुल कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा और वीडियो को लाइक भी करना मत भूलेगा। Thank you.